खबर पियम मोदी के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग में सबी राजयों के मुख्यमंत्री शामिल हुए कुरोना वाइरस के बरतमान हालात से परधार मंत्री सभी राजयों के हालात से अउगत हुए और जरूरी सलाधी मुख्यमंत्री ने कोरोना से लड़ाई में सभी राज्यों से मिल रहे सहयों की सराहना की इधर मुख्यमंत्री हेमन सोरे नगहा है कि कोरोना के संक्रमन से बचने का एक ही तरीका है कि सतरक रहे सुरक्षित रहे घर पर रहे खबर है 20 करोड महिलाओं के खाते में कल से रुपए भेजेगी मोधी सरकार जाने किसी खाते में कब आएंगे दोस्तों देश के हर नागरी को बैंकिंग ब्यूस्था से जोडने के लिए परधार मंतरी मोधी ने जंधन खातों की शुरुवात की थी इनका मकसद ऐसे लोगों को बैंकिंग ब्यूस्था में लाना था जिनका पहले कोई बैंक खाता नहीं था इन खातों को आप किसी भी बैंक की शाका में पहुँचकर खुलवा सकते हैं ये खाते जीरो बैलेंस पर खुलते हैं और इसमें दुरगटना, बीमा, ओवरड्राप्ट, फैसिलिटी, चेकबुक समेथ, कई दूसरे लाब भी मिलते हैं जंधन योजना में अब तक खुले बैंक अकाउंट में तीरपन परसेंट खाते महिलाओं के हैं जबकि 69% बैंक अकाउंट करामीन और कसबाई इलाके में खोले गए हैं जंधन खातों में आपको कई तरह की सुविधा मिलती है इसमें आपको ओवरड्राप्ट सुविधा के साथ-साथ रूपे डेविट कार्ड भी मिलता है इस कार्ड पर आपको एक लाक रुपे एकसिडेंट इंसुरेंस फ्री मिलता है अगर आप चेक बुक लेना जाते हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना होता है कि आपको अपने खाते में कुछ राशी हमेशा बना कर रखनी होती है अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको चेक बुक मिलने में परिशानी हो सकती है खबर जारखन के किसानों के खाते में भेजे गए 22,000 रुपए जारखन के 17,500 किसानों के खाते में परधार मंतरी किसान सम्मान निधी कि इस बित्य वर्स की पहली किस्त साल के पहले ही दिन पहुँच गई पिम किसान योजना के तद पूरे देश भर के किसानों के खाते में एक अपरेल को 22,000 की राशी हस्थानांतरी की गई है पिम किसान की यह 24 किस्त किसानों के खाते में भेजी गई है इससे पूरो पिछले वित्य वर्स किसानों के खाते में दो दो हजार की तिन किस्त भेजी जा चुकी है कबर है अपरेल में 14 दिन बंद रहेंगे बैंक निप टालें जरूरी काम कोरोना वाइरस महामारी की चलते देश भर में 21 दिनों का लोकडाउन है सरकार ने इस बीच जरूरी सिवाओं को जारी रखने का फैसला किया है इन जरूरी सिवाओं में बैंक भी शामिल है बैंक लगातार खुल रहे हैं लेकिन अपरेल महिने में बैंक पूरे 14 दिन बंद रहेंगे इन 14 छुटियों में अलग-अलग राजियों में होने वाली छुटियां भी शामिल है इसलिए अगर आपके पास बैंक से जुड़ा कोई काम है तो उसे समय रहते पूरा कर लीजिए ख़वरे बिले के बाद देश का दूसरा सबसे बड़ा बैंक बना पी एन बी 12 फीसर तक कारोबार बढ़ने की उमीद दोस्तो राश्टर ब्यापी लोकडाउन के बीच पहली अपरेल से पंजाब नेशनल बैंक में औरेंटल बैंक ओफ कॉमर्स और युनाइटेड बैंक ओफ इंडिया का बिले अमल में आ गया है इस पर पी एन बी बैंक के एमडी वो सियो ने कहा हमें करमचारियों के स्वास्थे का ध्यान रखना है और बैंकिंग सिवाई भी जारी रखनी है पी एन बी हालात को देखते हुए समाज के सभी बर्गों के हित्तों के मद्दे नजर सर्विस चालू रखने की कोशिश में है 30 मार्च से हमारी 95-96 फीसदी शाखाओं में काम चालू है वैसे शाखा आने वाले ग्रहाकों की संख्या 90 फीसद कम हो गई है लेकिन बीत बर्स की सुरुवात की चलते हमने हर ब्रांच वो एटीम में प्रयापत राशी पहुँचा दी है सरकार की घोशना के मताबिक दो दिनों में गरीब जनता के खाते में पैसा जाना शुरू हो जाएगा हमने आटोमेटिक तरीके से सभी लोन एकाउंट खातदारों को टर्म लोन की किस्ते आगे बढ़ाने की सुविधा देने का फैसला किया है इससे कर्ज की ओधी अपने आप तीन मेहने बढ़ जाएगी जो गरहा किसका फायदा नहीं उठाना चाहते उन्हें बैंक को सुचीत करना होगा